आपकं कर दोस्तो तो हम बनाएंगे पनीर तो पनीर कामसाला घर सही तयार लेते हैं अब दोस्त थोड़ा सा टयाम लगता है थोड़ा सा प्याज हम ऐसे ही ले चलेंगे वहां पर तड़का देने के लिए पैयारी कर लेते हैं उसके बाद हम चलते हैं आप लोग भी चलिएगा फटाप से नमस्त दोस्तों उसा विलेजपूर चैनल में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज का जो वीडियो है कि लिए और यहां पहली भास थी और यहां पर इतना यदा लगता हैं तो सब से हम बनाएंगे बुधी तो दिके मैं आप सार यह शहाइँ ऐसे अपर रूठ देते हैं तो सिर्वल रहा है तो से हम चलाएंगे नहीं महीं को एक साइड होने देंगे मही एक साइड आ गया है तो मैं मही को निकाल देती हूं तो उपलते समय आप लोग दूद भी इसमें डाल सकते हैं मही साप करने के लिए हट्रो भी डाल सकते हैं तो सीरे को हम देख लेते हैं कितना पती लुगा है तो सीरे हमारा तयार हो गया है थोड़ा साइसे एक मिनट तक और हम रखेंगे तो अब इसमें हम डाल देते हैं कलर कलर डालने अब अच्छे से मिला देते हैं तो अब आटा तयार होगा तो इसमें थोड़ा सा निकाल कर थोड़ा थोड़ा निकाल कर भूदेंगे तो आज को हमने एकदम कम कर दिया है और देखिए तैयार हो चुका है सीरा अब इसमें हम जान देंगे बूदी तो हलका सा यह लासा बन रहा है बहुत ज्यादा नहीं क्योंकि हमें बूदी बनाना है तो हाथ पर गिराकर हम देख लेते हैं तो हलका सा इसमें लासा बन रहा है क्योंकि सीरा हलका सा उबल रहा है अभी ते तयार हो जाएगा तो सीरा हलका सा ठंदा हो गया है तो इसमें हम डाल देते हैं बुदी तो बुदी डानने पाद इसको अच्छे से सीरे में डुबो देते हैं अए तो बुदी को शीरे मैं अच्छे सी डिवडिया हैं अब इसमें खीड़ा को बीया डाल देते हैं इसको भी अच्छे सबना देते हैं तो बुदी दोस्को मारा बहुत ही बढ़ियां बने गा आप लोग देख सकते अभी इसे इतना अच्छा लग रहा है और देखें ठेट सारा सीरा है अभी अच्छे से बुद्धी में घुज जाएगा तो सीरा एक दम बिल्कुल कम हो जाएगा अब बहुत नहीं अच्छे से बुद्धी हमारे तयार हो जाएगी तब इसके हम ढग कर ऐसी छोड़ देते है चलते हैं पनीर बनाना बनाना स्टाट करते हैं तो इसी भगोने में हम बनाएंगे पनीर तो इसमें हम डाल देते हैं संसों का तेल को अच्छे से करम होने देते हैं तो दोस्तों आप लोग इसी तेल में पनीर को तल सकते मैं तल कर नहीं बनाऊंगी आप इसमें डाल देती एक प्याज कटा हुगा है तो इस तरफ प्याज मारा पकरा है तो इस तरफ आप लोग देख सकते हैं मसाला हमने शारा इस तर भर से लाएंगे हैं टमाटर पिसा हुआ है प्याज लेसुन मिर्चा अधरक काजू तो सभी चुजो को एक साथ में पीछ लिया दोस्तों वहां से पारी वारा लाना मुझे असान नहीं लगा एक साथ मिला रहे हैं एक साथ में पका लेंगे अच्छे से अब इस तरफ पनीर को भी कटवा ले रहे हैं तो प्याज हमारा गोल्डर बढाउन हो गया है देखिए बहुत ही अच्छे से पक गया है कि तेल हमने थोड़ा सा से फिनयर किया है गरेवी के लिए तो सभी मसाले एक साथ डालकर मुझे से पकाएंगे ऑर है तो चलाते हुए अच्छे से पकाएंगे है तो इस तरफ हम पनीर बना रहे हैं उस तरफ भीया लोग आटा तयार कर रहे हैं दोस्तों आटा थोड़ा सा ज्यादा है तो बहुत जल्द हमारा खाना बनकर तयार हो जाएगा गुद देंगे तो अब पानी में हम सुखे मसाले को घोर लेते हैं तो अब पस परे डालते हैं इसमें गरम मसाला पनीर मसाला डाल देते हैं इसमें चार पैकट पनीर मसाला हमने डाल दिया है अब इसमें डाल देते हैं दनिया पाउडर हल्दी पाउडर कास्मीरी लाल मिर्च ये तीखा नहीं ह हुआ दो किसी होएally को हमने अच्छे से बूल लिया है तिसमें ध्य Belgium अग सभी मसाला यह तो हमने बहुत ही अच्छे से बूना उआ है बहुत ही बढ़िया दोस्तों इस Amendment कुछा रा रहा है के सभी मशाला हम ऑकम यह बादते हैं कोई मसाला कउ भी जोसी नहीं अब इसमें हम डाल देते हैं हरी मटर. मटर को डाल के इसे भी मिला देते हैं. मटर को हमने एक मिनिट तक पाचछे से सपखा लिया है अब इसमें हम डाल देते हैं पनीर. तो यह भी पनीर हम इसमें डाल देते हैं तो हलके हाँ से अब हम पनीर को मिलाएंगे तो इस तमें हम आज को थोड़ा सा कम कर दिया है तो दीमी आज में इसको हम एक मिनट तक मिला देंगे जैसे पनीर में अच्छे से मिल जयां मसाला तो आप हम इसमें डाल देते हैं पानी तो देखिए बहुत ही अच्छा समारा ग्रेवी बनकर तयार होगा तेखिए हमने एक बल्टी पानी राल दिया देर बल्टी फिर भी बहुत ही बढ़ियां लग रहा है तो दोस्तो पानी बरसना श्टार्ट हो गया है तो आप लोगों थोड़ा सा दिखा देते हैं हमने क्या-क्या बनाया है सायद पानी कितना बरसे तो ये देखिए हमने पनीर बना हुआ है अभी एक बोरा जोस्तों आटा सरा गया है अभी एक बोरा बाकी है अभी एभी जीया कर तयार होगा उसाथ में धेड़ सारा तेल डाल कर हम बनाएंगे तो पनीर काफी उबल चुका तिसमें हम डाल देते हैं स्वाधनस्वान नमक दोस्तों पनीर हमारा बन कर तयार है आप लोग देख सकते हैं बहुत ही मनिया कलारा आया है और गरेवी भी दोस्तों बहुत ही मनिया है तो आप लोग अच्छा लगा तो जरू मारे वीडियो को लाइक कर देना इस पर बहुतार देते हैं घर्ष कम करके भगोना उतानने एक बाद इसे दहरी धनिया अब इससे हम ढग देते हैं तो अब हम रख दिया है कराई कराहिम डाल देते हैं रिफायन का तेल दस किरो रिफायन तेल डूस्तों डालेंगे अब पानी भी नहीं बरस रहा है तो पटाक से पूरी बना लेंगे तो अब हम पूरी बनाना हे स्टार्ट करते हैं तो अला बहुत ताला डाला जाला डाला तो दोस्तों कचवड़ी हमारी बहुत ही बढ़िया बन रहा है आप लोग देख सकते हैं तो सभी बहुत ही अच्छे से पुल भी रहा है और अच्छे से अंदर तक पख भी रहा है क्योंकि बहुत जाद हमने तेज आज नहीं किया हुआ है तो पूरी चान के दोस्तों इस डिलाइम हम रख रहे हैं एक दो गहा और बना कर इसके बाद हम खाना खिलाना स्टाट करेंगे और बनता भी रहेंगा बचे लोग सब लोग खाते भी रहेंगे क्योंकि रात बोने बाली है तो कचवड़ी हमारे देखी बहुत अच्छे से अंदर तक पक चुका है अब बरावन करकल अब बहुत ही अच्छा लग भी रहा है पकने के बाद अब इसे हम निकाल देते हैं निकालते समय थोड़ा सा कराहे में हम देखें कल्चुल पर वेट करेंगे जैसे इसमें चला जाए अब बच्चों को खिलाने चलते हैं उस तरह पूरी अभी उन दोस्तों सना भी रहा है और बन भी रहा है अब इसमें टाइम लगेगा अब रात हो जाएगी चलिए हम अब अब खिलाएंगे खाना तो दोस्तों काफी रात हो गई है तो सब लोग मिलकर अच्छे से हल्दी से बाड़ कर खिला देते हैं अब ही तक दोस्तों हम लोग बना ही रहे हैं और काफी लोग आगे हैं काम करके तो उन लोगो को चलते हैं मैं जाएंगे सब लोग को खिला खा लेंगे तो थोड़ा सा है मैं बना लेती हूं तो दोस्तों खाना हमारा बनकर तयार है हमने बुनिया बनाए पनीर बना हुआ है और यह पूड़ी तो दोस्तों आप लोग अच्छा लगाए तुमारे वीडियो को आप लोग लाइक कर देना कमेंट करना सेयर करना और आप लोग मारे वीडियो को लास तक लखें इसके लिए धन्नमाद मिलते हैं अगले वीडियो नई रेश्पी के संग तब तक के लिए नमस्कार